Question number ten, thirteen point one क्या दिया है? अब black and red dice are rolled, given है अब black and dice are rolled. Hindi में लिखा हुआ है कि एक काले और लाल पासे को उछाला जाता है, एक काले और एक लाल पासे को उछाला जाता है। अब काले और लाल पासे को उछालना मतलब एक ब्लैक और एक रेड। अब black and red dice are rolled कहने का मतलब दो पासे को उछाला जाता है। अब दो पासे को जब एक साथ उछालेंगे तो टोटल रिजल्ट क्या आएँगे? छत्तीस। सेम, या वो उसको ए पहले वाले को ब्लैक बोल रहा है, बाद वाले को रेड बोल रहा है। फर्स्ट नंबर पे जो है वो फर्स्ट पहला जो पासा है वो कैसा है? ब्लैक, और सेकंड कैसा है? रेड। तो अब black and red dice are rolled, total sample space क्या बनेगा? सैंपल स्पेस थर्टी सिक्स लिख सकते हो या बना लो one one, one two, one three, one four, one five, one six, two one, two two, two three, two four, two five, two six, three one, three two, three three, three four, three five और three six, four one, four two, four three, four four, four five, four six, five one, five two, five three, five four, five five, five six, six one, six two, six three, six four, six five और सिक्स और सिक्स। दो पासे एक साथ फेंके जाते हैं। अब black and red dice are rolled मतलब काला व लाल पासा उछाला जाता है। Sample space, sample space N of S equal आ जाएगा थर्टी सिक्स। क्लियर। अब फाइंड करने क्या बोल रहे हैं, सुनना ध्यान से। Question number first, find the conditional probability of obtaining a sum greater than nine. Hindi में लिखा हुआ है कि पासे पर प्राप्त संख्या का योग नौ होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। अच्छा, इंग्लिश में लिखा हुआ है conditional probability of obtaining a sum greater than nine, और हिंदी में लिखा हुआ है कि पासे पर प्राप्त संख्या का योग कितना होना चाहिए, नौ होना चाहिए। दोनों में अलग अलग लिखा है। इंग्लिश की बुक में लिखा है सुना, probability of obtaining a sum greater than nine, मतलब उनका सम किससे बड़ा होना चाहिए, नाइन से। और हिंदी में लिखा हुआ है पासे पर प्राप्त संख्याओं का योग क्या होना चाहिए, नौ होना चाहिए। हिंदी वाला ठीक है, नहीं आएगा फिर इंग्लिश से करेंगे। अब हिंदी से कर दे रहा हूँ फिर इंग्लिश से करेंगे, दोनों चीजें याद रखना। वो बोल रहा है हिंदी में कि दोनों का सम कितना हो, नाइन। तो ई कैसी घटना है, ई घटना है पासों पर प्राप्त संख्या का योग नौ है, उसमें ग्रेटर देन नाइन लिखा है हिंदी में, इंग्लिश में। यहां पर हम क्या कर रहे हैं, sum of number is nine, योग नौ है, तो इसमें से ऐसी संख्या निकालो जिनका सम नाइन है, तो हमारे पास एक इवेंट निकल जाएगा। संख्या का योग नाइन है, तीन छः चार पाँच पाँच चार छः तीन, तीन छः चार पाँच पाँच चार और छः होती है। और कोई एक है जिसका सम नाइन आ रहा है? नहीं है। एफ, अच्छा एन ऑफ ई एक दो तीन चार, एन ऑफ ई कितना आ गया? फोर। probability ऑफ ई अगर निकालेंगे तो N of E by N of S, four by thirty six, एक बटे नौ। आगे क्या बोल रहा? सेकंड बी वाला, बी वाला बोल रहा है कि नहीं सॉरी उसी में पासे पर प्राप्त संख्याओं का योग नौ होने की प्रतिबंध प्रायिकता ज्ञात कीजिए। इसकी प्रतिबंध प्रायिकता ज्ञात करना है, मतलब ई की probability चाहिए, probability ऑफ ई चाहिए, और वो बोल रहा है कि probability ऑफ ई अगर चाहिए तो आपके पास एफ गिवन है, और एफ क्या गिवन है? एफ ऐसा दिया हुआ है कि यदि यह ज्ञात है कि काले पासे पर पांच प्रकट होता है, काले पासे पर पांच प्रकट होता है, तो एफ क्या जाएगा? काले पासे पर पांच प्रकट होता है, काले पासे पर पांच पांच प्रकट होता है। इंग्लिश में भी चेक कर लो क्वेश्चन। इंग्लिश में question, given that the black dice resulted is in a five, black die resulted in a five, इसमें कोई डाउट है? अब वो बोल रहा है कि एफ ऐसा इवेंट है जिसमें काले पासे पर कितना आ रहा है? फाइव। तो काले पासे मतलब पहला वाला पासा कौन सा है? ब्लैक। दूसरा वाला पासा कौन सा है? तो पहले वाले पर जो नंबर आएगा, फर्स्ट में जो नंबर आएगा वो आएगा ब्लैक वाले डाई का, बाद में जो नंबर आएगा वो रेड वाले डाई का। तो फाइव पहले वाले डाई में किस किस में है? इस पूरी रो में। तो ये आ जाएगा हमारे पास five one, five two, five three, five four, five five, five six. तो एन ऑफ एफ आ जाएगा सिक्स। probability ऑफ एफ निकालो, सिर्फ probability of F, N of F by N of S, six by thirty six, one by six. Intersection निकालना पड़ेगा क्योंकि फॉर्मूला क्या है? ई की probability फाइंड करना है, एफ गिवन है, ई जो इवेंट है उसकी probability फाइंड करना है, जबकि हमारे पास एफ जो है वो गिवन है। अब एफ की probability गिवन है, एफ की घटना घटित हो चुकी conditional probability में, तो probability of E intersection F by जो नीचे आता है probability ऑफ एफ, इंटरसेक्शन निकालना है, तो E intersection F, E intersection F, E और एफ में क्या कॉमन है? ई और एफ में कॉमन है, इसमें हमने फोर फाइव नहीं लिखा है क्या? सॉरी लिखा तो है, दोनों में फाइव फोर कॉमन है, दोनों में फाइव फोर कॉमन है, तो इंटरसेक्शन किया जाएगा फाइव और फोर। इसके नंबर कितने हैं? N of E intersection F, इसके नंबर है वन। अच्छा probability of E intersection F आ जाएगा हमारे पास अनुकूल परिणाम N of E intersection F by N of S, तो वन बाई thirty six. E intersection F लिखो, ई इंटरसेक्शन एफ यहाँ पर वैल्यू पुट करना है one by thirty six by probability of F, probability of F one by six, one by thirty six into six by one, one by six. Check करें आंसर, नहीं तो फिर हिंदी वाले से करना है। क्या आ रहा है? वन बाई थ्री, ठीक है। अभी यहाँ पर अब अगर हिंदी वाले से किया है, हिंदी की जो स्टेटमेंट लिखी थी कि पासों का योग कितना आ रहा है, पासों का योग नौ, ये हिंदी वाला है। पेपर में वही करना है जो दिया हो। अभी हिंदी इंग्लिश की बुक में थोड़ा कंफ्यूजन है। अभी यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, पासों पर प्राप्त संख्या का योग नौ से नौ से बड़ा है। Sum of number is, sum of number is greater than nine, तो नौ से बड़ा, बस बाकी सब ठीक है। नौ से बड़ा सम आना चाहिए, नौ से बड़ा, तो सम नौ से बड़ा कहाँ से चालू होगा? चार पाँच, पाँच चार नौ हो रहा है, इधर से चालू होगा। छः और चार, चार और छः दस, छः चार दस, पाँच और पाँच दस, छः चार दस, फाइव सिक्स, फिर छः चार दस, छः तीन नौ हो रहा है, छः पाँच ग्यारह और छः और छः। इसके अलावा कुछ है क्या? यहाँ से चालू होगा, चार चार आठ हो रहा है, चार पाँच चार नौ हो रहा है, छः तीन नौ हो रहा है, यहाँ से छः और दो आठ हो रहा है, ये सबसे बड़े बड़े। छः चार दस यहाँ से चालू हो रहा है, तो एक तीन छः छः बारह, छः पाँच ग्यारह, छः चार दस, इसके बाद नौ है। एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक और कुछ होगा, सिक्स फाइव दो दो बार है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो यहाँ पर कितना आ गया छः। इसकी probability आएगी सिक्स बाई थर्टी सिक्स, मतलब वन बाई सिक्स। क्लियर। अब इंटरसेक्शन भर निकालना है, एफ तो सेम है, इंटरसेक्शन निकालना है। तो इंटरसेक्शन में क्या क्या कॉमन है इसमें और इसमें, पाँच पाँच दस, पाँच और छः, छः पाँच ग्यारह, ठीक है, पाँच पाँच दस और छः पाँच ग्यारह, दो चीज़ें कॉमन है। इसके अलावा सब छोटे हैं, पाँच और तीन आठ, पाँच चार नौ, ये नहीं आएगा, पाँच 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 छः। तो इंटरसेक्शन में क्या क्या ले ले अपन, यहाँ पर पाँच और पाँच और पाँच और छः, ठीक। वो इंग्लिश की, वो हिंदी की बुक था, ये इंग्लिश की बुक। अब तुम या तो करेक्ट कर लो या तो क्वेश्चन को पेपर में जैसा आएगा वैसे सॉल्व करने की कोशिश करना। एक और एक दो, ये दो आ गया। अब इसकी probability, इसकी probability आएगी टू बाई थर्टी सिक्स, मतलब वन बाई एट्टीन।
फॉर्मूला ई की probability फाइंड करना है, एफ की घटना घटित हो चुकी है conditional probability, तो अब probability of intersection F one by eighteen by probability of F, probability of F कितना one by six, one by eighteen into six by one, इससे कैंसिल थ्री टाइम, कितना आ गया वन बाई थ्री। जैसा क्वेश्चन रहेगा क्वेश्चन को रीड करके उसी के हिसाब से क्वेश्चन सॉल्व करो, ठीक है। लिखो टेंथ का question number second, find the conditional probability of obtaining the sum eight. Conditional probability क्या बोल रहा है कि ऑब्टेनिंग नंबर सम एट, यहां पर मैं लिख दे रहा हूं sum of number, sum of number इसी का सेकंड क्वेश्चन टेन का बी। तो ई में क्या दिया है, sum of number is eight, अंकों का योग, अंकों का योग कितना होना चाहिए, आठ होना चाहिए। अब अंकों का योग आठ होगा तो इसमें ऐसे नंबर निकालो जिसमें सम हो रहा है एट। तो सबसे पहले यहां से टू सिक्स, फिर five three, four four, four four के बाद फाइव थ्री और सिक्स टू, ठीक है। इसके अलावा और कुछ नहीं है, ऊपर कुछ नहीं है, सिक्स और वन सेवन ही हो रहा है, तो ये नंबर अंकों का योग आठ हो जा रहा है, तो two six three five four four five three और सिक्स टू, इनके नंबर कितने, one two three four five, number आ गए फाइव। probability ऑफ ई क्या आएगा, five by N of E by N of S, और कुछ तो नहीं हो रहा, चेक कर लो, नहीं है, one two three four five, five by thirty six, five by thirty six. अच्छा एफ क्या दिया है, इसी में, इसी में एफ देकर रखा हुआ है। हिंदी में यदि यह ज्ञात हो कि लाल पासे पर प्रकट संख्या चार से कम हो, लाल पासे पर प्रकट संख्या चार से कम हो, given that the red die resulted in a number less than four, पहला वाला ब्लैक वाला डाई है, दूसरा वाला रेड है, तो लाल पासे पर संख्या कितनी होनी चाहिए, चार से कम, चार से कम होनी चाहिए। अब चार से कम, चार से कम, चार से कम इसमें है, ये पूरी यहां से लेकर रेड वाला, पहला वाला ब्लैक डाई है, दूसरा वाला रेड, मतलब बाद वाला जो डिजिट है वो रेड का है, तो लाल पासे पर संख्या चार से कम होना चाहिए, चार से कम इधर वाला सब चलेगा, ये आ जाएगा। फिर इधर चार से कम मतलब यहां से लेकर यहां तक, इधर चार से कम मतलब यहां से लेकर यहां तक, इधर चार से कम यहां से लेकर यहां तक, इधर चार से कम यहां से लेकर यहां तक, ठीक, इधर चार से कम यहां से लेकर यहां तक, तीन तीन छह तीन तीन नौ बारह पंद्रह अठारह, कितना आ जाएगा यहाँ पर? डायरेक्ट लिख दूं क्या, eighteen. N of F equal eighteen आया। अब एन ऑफ एफ एटीन है तो probability of F equal कितना आएगा, N of F by N of S equal eighteen by thirty six, one by two. अब दोनों का इंटरसेक्शन चाहिए, इसका इंटरसेक्शन इसका इंटरसेक्शन, तो दोनों में इंटरसेक्शन में क्या सेम आ रहा है, सिक्स और टू, ई इक्वल टू और सिक्स लेना है, यहाँ पर टू और सिक्स या सिक्स और टू, सिक्स और टू, और एक और डिजिट आ रहा है ना, एक और डिजिट जो लाल पासे पर संख्या चार से कम हो, पांच और तीन, ठीक है, पांच और तीन वो इसमें भी है, पांच और तीन, तीन पांच नहीं, पांच और तीन, तो ये जो इंटरसेक्शन है हमारे पास ये भी आएगा। अब यहाँ पर हमने लिखा नहीं इसलिए इंटरसेक्शन चेक नहीं किया बराबर, एटीन है तो यहाँ पर हमारे जो सेकंड वाले एफ में, एफ में क्या बोल रहा है कि लाल पासे पर संख्या चार से कम होना चाहिए। अब लाल पासे पर संख्या चार से कम एटीन में ये भी तो आ रहा है, और ये जो है ये इसमें भी है, तो इंटरसेक्शन क्या निकलेगा, इंटरसेक्शन सिक्स और टू और फाइव और थ्री, यहाँ पर हम टू लिख देंगे, two by thirty six one by eighteen, intersection के प्लेस पर वन बाई एटीन, हाँ one by eighteen into two by one, one by nine. अब ठीक है, समझ आ रहा है क्वेश्चन? लिखो question number eleven, a fair die is rolled, consider event. A fair die is rolled मतलब एक पासे को फेंका गया है, एक पासा उछाला गया है, तो सैंपल स्पेस क्या आएगा, फेयर बोला है, sample space one two three four five six, एक पासे को उछालने पर a fair die is rolled, event E equal one three five. अब इवेंट ई इक्वल वन थ्री फाइव है, इसका नंबर क्या है, N of S equal six, ये वन थ्री फाइव अलग से दिया हुआ है, तो इसके लिए number N of E equal कितना आएगा, वन टू थ्री। अच्छा इसकी probability निकालो, probability of E equal N of E by N of S three by six one by two. Second F कितना गिवन है, टू और थ्री, एफ है टू और थ्री, इसके नंबर एन ऑफ एफ के नंबर टू। अच्छा probability of F equal N of F by N of S two by six one by three. G क्या दिया है, G equal two three four five, तो N of G equal one two three four. अच्छा probability ऑफ जी अगर निकालना पड़े तो N of G by N of S टू बाई थ्री। समझना फाइंड क्या करना है, पहला पहला फाइंड करना है probability of E by F, probability of E by F, और सेकंड फाइंड करना है probability of F upon E, second वाला। तो इसके लिए एक फॉर्मूला बनाएंगे, और सेकंड वाला है probability of F upon E. तो इन दोनों में कोई दिक्कत नहीं है, ई और एफ की बात आ रही है तो ई और एफ के लिए क्या करेंगे, ई और एफ के लिए ई और एफ का इंटरसेक्शन निकालो। तो E intersection F, E intersection F, E intersection F क्या क्या कॉमन है इसमें, वन थ्री फाइव और टू थ्री में क्या कॉमन है, थ्री, तो ये आ गया three. N of E intersection F equal कितना आ गया, one. Probability of E intersection F equal N of E intersection F by N of S, तो वन बाई सिक्स। अब ये दोनों तो फाइंड हो जाएंगे, दोनों निकल जाएंगे। Probability of E upon F, probability of E upon F equal probability of E intersection F by probability of F, जो नीचे है उसकी probability नीचे लिखना है। ई इंटरसेक्शन एफ कितना फाइंड किया है, one by six by probability of F, probability of F कितना, one by three, one by six into three by one, one by two. पहला, पहला answer. Second F by E निकालना है, तो एफ बाई ई के लिए इंटरसेक्शन तो वही आएगा, probability of E intersection F by probability of E, probability of E intersection F, E intersection F हमने कितना निकाला है, वन बाई सिक्स, और probability of E, probability of E, probability of E one by two, one by two, one by six into two by one, one by three. दो आंसर आए, दोनों में कोई डाउट? ठीक है। E intersection E upon F निकालना था। सेकंड देखो, ई बाई जी और G by E, probability of E by G equal और probability of G by E equal. पहले फॉर्मूला बनाए, फॉर्मूला बनाने के बाद समझ में आ जाएगा कि फाइंड क्या करना है। देखो probability of F upon G, probability of sorry E by G, तो फॉर्मूला बनाना है अब, probability of E intersection G by जो नीचे है probability ऑफ जी, इधर same probability of E intersection G by probability of E. Clear? अब ई और जी इन दोनों का इंटरसेक्शन चाहिए, तो E intersection G, E intersection G, ये वाला ई और इसका इंटरसेक्शन किससे चाहिए जी, दोनों में क्या कॉमन है, one three five, two three four five, दोनों में क्या कॉमन है, थ्री फाइव, तो ये आ जाएगा हमारे पास थ्री फाइव। अच्छा, N of E intersection G equal कितना, N of E intersection G equal to, अच्छा probability of E intersection G equal N of E intersection G by N of S. E intersection G कितना टू और एन ऑफ एस कितना सिक्स, कितना वन बाई थ्री। दोनों में कोई डाउट? इसमें वैल्यू पुट करें, probability of E upon G equal probability of E intersection G, इसकी probability कितनी फाइंड हुई है one by three by probability of G, probability of G कितना है टू बाई थ्री, तो one by three into three by two, three से थ्री कैंसिल कितना one by two. Second G of G by E, तो ये तुमने फॉर्मूला लगा दिया। ऊपर E intersection G, E intersection G की probability one by three, two by six या वन बाई थ्री, और probability of E, probability of E, probability of E कितना one by two, one by two, one by three into two by one, two by three. ये चारों आंसर चेक करो, फर्स्ट का फर्स्ट सेकंड, सेकंड का फर्स्ट सेकंड, फिर नीचे के दोनों करता हूं, फर्स्ट का फर्स्ट सेकंड, सेकंड का फर्स्ट सेकंड, सही है। थर्ड में दिया है probability of E union F by G, ठीक। अब यूनियन एफ और बाय जी ये हमको चाहिए, मतलब कि इसकी probability चाहिए और ये वाली घटना घटित हो चुकी है। फॉर्मूला बनाना है, देखो फॉर्मूला कैसे बनेगा, probability of small bracket E union F पहले निकालना पड़ेगा, और ई यूनियन एफ जो निकलेगा उसका इंटरसेक्शन किससे निकालना पड़ेगा, जी से, बाय probability ऑफ जी। समझ आया? पहले इन दोनों का यूनियन निकालो, ई और एफ का यूनियन, और ई और एफ का यूनियन निकालने के बाद उसका इंटरसेक्शन निकालना पड़ेगा जी से, तब हमारे इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट होगी। तो पहले यूनियन निकालते, ई और एफ का यूनियन, इनकी जरूरत नहीं है, इंटरसेक्शन एफ। चलो देखते हैं, यहां मैं लिख दे रहा हूं ई यूनियन एफ। यूनियन मतलब क्या होता है, अगर ई और एफ का यूनियन निकालना है तो दोनों के एलिमेंट को एक साथ लिखना है, कोई भी एलिमेंट रिपीट नहीं होना चाहिए। इलेवंथ का टॉपिक सेट्स का संघ होता है, संघ बोलते हैं जिसको। वन थ्री फाइव और टू थ्री, इसमें से दोनों के एलिमेंट को साथ में लिखना है, कोई भी रिपीट नहीं होना चाहिए। तो ये क्या हो जाएगा one two three five, one two three five. Number कितने, N of E union F के नंबर कितने, अच्छा एक और चीज, यूनियन निकालने के बाद उसका इंटरसेक्शन निकालना है, फिर probability निकालना है। चलो ई यूनियन एफ ये अलग हो गया, इसका इंटरसेक्शन किससे निकाल लें, जी से, क्योंकि यूनियन का इंटरसेक्शन चाहिए, फिर दोनों की probability चाहिए। भाई पहले इंटरसेक्शन निकालेंगे अंदर का, फिर बाद में probability पूरी की चाहिए। तो हमने ई यूनियन एफ निकाला, अब ई यूनियन एफ का इंटरसेक्शन निकालना है किससे, जी से। जी दोनों में कॉमन क्या है, वन टू थ्री फाइव और टू थ्री फोर फाइव में कॉमन क्या है, टू थ्री फाइव, तो यह आ जाएगा टू थ्री फाइव। अब इसके N of E union F intersection G one two three, अच्छा probability of, probability of E union F intersection G, N of, N of this by N of S, तो थ्री बाय सिक्स लिख दूं क्या, वन बाई टू कर दे डायरेक्ट, ठीक है। अब फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर दें, यह देगा हमारे पास वन बाई टू, ये जो हमने निकाली इसकी probability by probability of G, तो जी की probability कितनी है, two by three, two by three, one by two into three by two. Check करो एक बार, फिर आगे चलेंगे। थ्री बाई फोर, इसका आंसर चेक करें, फिर इसका सेकंड करेंगे। थ्री बाई फोर एक आया, एक और बचा है, हाँ सेकंड निकालेंगे। सेकंड क्या बोल रहा है, सेकंड बोल रहा है probability of, probability of E intersection G, probability of E intersection G by second वाला probability of E intersection F, E intersection F, E intersection F by बटे में कितना आ रहा है जी। अब फॉर्मूला बनाना है तो फॉर्मूला बनाओगे कैसे, फॉर्मूला आएगा probability of E intersection F intersection G by probability of G. मतलब पहले ई और एफ का इंटरसेक्शन निकालें, ई और एफ का इंटरसेक्शन, ई और एफ का इंटरसेक्शन क्या आ रहा है, ई इंटरसेक्शन एफ केवल केवल थ्री आ रहा है उसमें, ई और एफ का इंटरसेक्शन पहले निकाल चुके हैं हम। अब ई इंटरसेक्शन एफ ब्रैकेट में इंटरसेक्शन जी, ई और एफ का इंटरसेक्शन तो है, और इंटरसेक्शन मतलब सर्वनिष्ठ, और उसका इंटरसेक्शन किससे, जी से। अब जी से इंटरसेक्शन निकालेंगे, जी चेक करो, ये जी टू थ्री फोर फाइव और यहाँ पर कितना आ रहा है थ्री, तो यहाँ पर हम कितना लिख देंगे थ्री। अब probability ऑफ ई, अच्छा इसके नंबर वन आ जाएगा, तो मैं इसको एक बार और बढ़ा दे रहा हूँ step, N of E intersection F intersection G equal one आ गया। अब probability of E intersection F intersection G, ये करली ब्रैकेट, अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम, favourable outcome upon total outcome, favourable outcome कितने, टोटल आउटकम कितना, फॉर्मूले में वैल्यू पुट करना है। Probability of E intersection F intersection G कितना निकाला, by probability of G, probability of G, probability of G two by three, one by six, three by two, three से कैंसिल कितने टाइम, वन बाई फोर, चेक करें थ्री बाई फोर और वन बाई फोर, समझ आया, कंफर्म, लिखें।